ओडिशा के जिस अंचल में cyclone DANA 24 तारीख के मध्य रात्रि को लैंडफॉल करने वाला है, उसी अंचल का आकाश लैंडफॉल से ठीक पहले रक्त की तरह लाल रंग में परिवर्तित हो गया। वहीं लैंडफॉल से ठीक पहले जगन्नाथ मंदिर के ऊपर सैकड़ों की संख्या में विदेशी पक्षी एक रहस्यमय पैटर्न में उड़ने लगे, जैसा कि पहले कभी नहीं दिखा था। सबसे रोचक बात यह है कि इन दोनों ही घटनाओं के विषय में, यानी आकाश का लाल होना एवं जगन्नाथ मंदिर के ऊपर पक्षियों का उड़ना, Bhavishya Malika के ग्रंथों में वर्णित है, जिनके अनुसार ये दोनों ही अत्यंत अशुभ सूचक है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि स्थिति ऐसा बन चुका है कि आईएमडी ने स्टॉर्म सर्ज का अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके कारण समुद्र का पानी स्थल भाग के अंदर प्रवेश हो जाएगा, जहां पर 5 लाख से भी अधिक मनुष्य निवास करते हैं एवं जिस पानी में हजारों की संख्या में खारे पानी के मगरमच्छ रहते हैं।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
आकाश दिशिବ रंगीम आकार, जानिबु किछि दिन मध्ये होइब संहार। अर्थ जब आकाश रंगीन दिखाई देगा तब कुछ ही दिनों में संहार अवश्य होगा। संहार यानी विनाश यानी मृत्यु। ये मेरा वाणी नहीं है, बल्कि यह वाणी kaliyug के सबसे महान तथा श्रेष्ठ भविष्यवक्ता संत गुरु अच्युतानंद जी का है। एवं इस भविष्यवाणी का मूल अर्थ ये है कि जब kaliyug के अंत के समय यानी वर्तमान के कालखंड में आकाश रंगीन यानी लाल, हरा, पीला या भगवा दिखाई देगा, तब मनुष्य जाति किसी बड़े संकट में अवश्य फंसेगा। यदि इस घटना को विज्ञान के दृष्टिकोण से देखें तो आकाश का रंगीन होना दो कारणों से होता है, एक है स्कैटरिंग ऑफ लाइट एवं दूसरा है सोलर या जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म। और उड़ीसा में इसी स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण ही आकाश रंगीन दिखाई दिया है। 23 अक्टूबर 2024 की शाम ओडिशा के अनेकों अंचलों में आकाश रंगीन दिखा है, जिसको कि अनेकों न्यूज चैनल्स में भी बताया गया है। साथ ही हमारे परिवार के अनेकों सदस्यों ने भी कमेंट्स के माध्यम से इसके विषय में बताया है। और ये रंगीन आकाश उन्हीं अंचलों में दिखा है जहां पर cyclone DANA का प्रभाव पड़ने वाला है। एक दो जिलों में दिखता तो चल जाता, पर 6 से 8 जिलों में दिखा है, वो भी अलग-अलग रंग का। जहां जाजपुर का आकाश हल्के गुलाबी रंग का दिखा, वहीं चांदबाली का आकाश लाल रंग का दिखा, पाटकुरा का आकाश भगवा रंग का दिखा, वहीं पारादीप एवं काकटपुर का आकाश रक्त की तरह लाल दिखा। परंतु रिकॉर्डेड हिस्ट्री के अनुसार दुनिया के अनेकों अंचलों में cyclone या हरिकेन लैंडफॉल करने के ठीक बाद स्कैटरिंग ऑफ लाइट फेनोमेनन के कारण आकाश का रंग लाल, हरा, पीला या भगवा दिखाई देता है। ये शायद पहली बार हुआ है कि तूफान से ठीक पहले ओडिशा का आकाश रंगीन दिखा है, वो भी एक साथ एक ही समय पर इतने सारे अंचलों में, वो भी अलग-अलग रंग में। तो क्या इसका अर्थ ये है कि ओडिशा में लैंडफॉल करने जा रहा भयंकर समुद्री तूफान दाना ओडिशा में व्यापक तबाही का कारण बनेगा?
इसी बीच पुरी के जगन्नाथ मंदिर के ऊपर सैकड़ों की संख्या में प्रवासी पक्षी यानी माइग्रेटरी बर्ड्स एक अजीब पैटर्न में उड़ते हुए दिखे, वो भी रात के घोर अंधकार में। और जिसने भी इस दृश्य को देखा आश्चर्यचकित हो गया, क्योंकि ऐसा पहले कभी नहीं दिखा था। मैं आपको वो न्यूज आर्टिकल्स का स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, उन वीडियोस का लिंक भी पिन्ड कमेंट में डाल रहा हूँ, ताकि आपको ऐसा ना लगे कि मैं आपको कोई मनगढ़ंत कहानी सुना रहा हूँ। हाँ, ये सत्य है कि जगन्नाथ मंदिर के ऊपर अनेकों बार गिद्ध पक्षी बैठे हैं। नीलचक्र के ऊपर एक सर्कुलर पैटर्न में अनेकों बार चील पक्षी झुंड में भी उड़े हैं और इन दोनों घटनाओं के विषय में 600 साल पुराने bhavishya malika के ग्रंथों में भी लिखा है। परंतु cyclone DANA के लैंडफॉल से ठीक पहले प्रवासी पक्षियों का इस प्रकार जगन्नाथ मंदिर के ऊपर उड़ना क्या मात्र एक सामान्य घटना हो सकता है? कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर नजर डालते हैं। cyclone DANA अब एक नॉर्मल cyclone से इंटेंसिफाई होकर एक सीवियर cyclone बन चुका है। आज यानी 24 अक्टूबर के मध्य रात्रि के बाद इस तूफान का लैंडफॉल प्रक्रिया odisha के तटीय अंचलों में शुरू हो जाएगा, जिस समय इसका विंड स्पीड 100 से 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक रहेगा। परंतु कुछ मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि ये विंड स्पीड बढ़कर 150 से 160 तक भी जा सकता है। ऐसा होगा कि नहीं ये तो तूफान के बाद ही पता चल पाएगा, पर मैं खुद cyclone के हिट रेंज के अंदर उपस्थित हूँ। बाहर तेज बारिश जारी है, हवा का गति भी धीरे-धीरे बढ़ रहा है। फिर भी इन विपरीत परिस्थितियों में आप सबके लिए वीडियो बना रहा हूँ। आईएमडी का कहना है कि यह तूफान डायरेक्टली odisha के भद्रक एवं भितरकनिका के बीच लैंडफॉल करने वाला है और इसी दौरान 2 से 3 मीटर का स्टॉर्म सर्ज होने वाला है। स्टॉर्म सर्ज यानी तेज हवाओं के कारण समुद्र का जल एक मिनी सुनामी के तरह ऊपर उठता है और स्थल भाग के अंदर प्रवेश हो जाता है। इसके कारण तटीय अंचलों में उपस्थित कच्चे घर, गाड़ी, मूवेबल दुकानें, पेड़, स्ट्रीट लाइट्स, मनुष्य, जानवर सब कुछ पानी के तेज बहाव में बह सकते हैं। खाई बनने का भी संभावना रहता है। परंतु odisha के जिस स्थान में लैंडफॉल होने वाला है वहां का समस्या इनसे कई गुना बड़ा है, क्योंकि समस्या का नाम है मगरमच्छ। भितरकनिका दुनिया का सबसे बड़ा salt water crocodile breeding farm है, जहां पर अलग-अलग प्रजाति के सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स का ब्रीडिंग किया जाता है और उन्हें समुद्र में छोड़ दिया जाता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि इस प्रजाति के मगरमच्छ लगभग विलुप्त होने के कगार पर पहुंच चुके थे, जो कि इकोसिस्टम के लिए घातक हो सकता है। इस अंचल में 100-200 नहीं बल्कि हजारों मगरमच्छ उपस्थित हैं और जैसे आपके अंचल में कुत्ते घूमते रहते हैं वैसे ही यहाँ पर ये मगरमच्छ घूमते रहते हैं। अब इस cyclone के कारण अत्याधिक बारिश होगा, स्टॉर्म सर्ज भी होगा, जिसके कारण ये सारे मगरमच्छ स्थलभाग के और अंदर प्रवेश हो जाएंगे, जहां पर 5 लाख से भी अधिक मनुष्य निवास करते हैं। अब ये देखने वाली बात होगी कि सरकार इस विषय पर क्या करता है, कुछ करता है या नहीं। पिछले तीन दिनों से मैं आपको लगातार इस cyclone DANA के विषय में पॉइंट बाय पॉइंट जानकारी दे रहा हूं। क्या होगा, कैसे होगा, ये सब बता रहा हूं, क्योंकि आगे आपके अंचल में भी इसी प्रकार का या इससे भी शक्तिशाली तूफान हो सकता है और यदि हुआ तो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है। आज 2024 में मीन शनि योग से पहले ही परिस्थिति गंभीर होने लगा है। हाँ, स्थिति ऐसा नहीं है कि लाखों लोग मारे जाएंगे या पूरा राज्य ही तबाह हो जाएगा, परंतु आज ये सब उसी का आरंभ है जिसको कि अंग्रेजी में ट्रेलर कहा जाता है। नवंबर 2024 से ही वातावरण और अधिक हिंसा, विनाश एवं अशांति से भर जाएगा और ऐसे सिचुएशन में स्वयं के मन पर नियंत्रण रखना सबसे कठिन कार्य होगा। इसी कारण अभी से ही अपने कर्म के साथ साथ मन को भी भविष्य में होने वाले विनाश के लिए प्रस्तुत कर लें। क्या आप बता सकते हैं कि भारत के पहले वेदर सैटेलाइट का नाम क्या है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि 2024 में भारतीय उपमहाद्वीप में अभी तक कुल कितने समुद्री तूफान बन चुके हैं और मैंने कितनों का भविष्यवाणी किया था। सही उत्तर है तीन। विजेता है I am Pankaj. हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।